How to fix WhatsApp notification sound problem तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा WhatsApp notification problem को कैसे आप solve कर सकते हैं चाहे आपको notification show नहीं हो रहा हो या फिर notification sound नहीं बज रहा है या फिर दोस्तो notification आपको बहुत देड़ से आता है या सारे problems को आप कैसे solve कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रहे हैं साथ इसाथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजेगा तो दोस्तों यहां पे देखें मैं आपको बताऊंगा कम से कम 5-6 settings जिसके मदद से आपका problem definitely solve होगा वीडियो के साथ बने रहे हैं सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है अपने mobile के whatsapp आपको open कर लेना है अभी whatsapp open करने से पहले दोस्तों आप play store में एक बार चले जाएए play store में एक बार चले जाएए यहाँ पे गलती से मेरा जेंडर खुल गया इसे close कर देता हूँ यहाँ पे close कर देना है इसे sorry माफी चाओंगा तो यहाँ पे दोस्तों आपको play store में जाना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे whatsapp चेक करना है यदि update आया है तो आपको यह update कर लेना है अपडेट करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है WhatsApp आपको खोल लेना है खोलने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो दोस्तों आपको 3.0 पर क्लिक करना है और Settings पर जाना है उसके बाद में Notifications पर जाना है अब यहां पर conversion जो है tones इसे आपको enable करना है जब आप किसी को message बेस्टे तो आपका tone जो है वो कड़क करके आपका बसता है अभी notification tone में जाके आपको check करना है कि message tone पर जाके check करना है non पर तो नहीं है non पर है तो आपको यहां पर कोई भी दूसरा जो है वो select कर लेना है ठीक है यदि non पर रहेगा तो नहीं होगा ठीक है यह आपको select कर लेना है उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है vibrate आप यहां पर चाहो तो check कर सकते short, long, off, default रख सकते आपको यहां पर short या फिर default पर रखना है उसके बाद pop-up notification पर आके यहां पर आपको only when screen on पर आपको click करना है या फिर only when screen off यदि आपका screen off रहेगा तब आपका WhatsApp notification आपको आजाएगा तो यह आप select करना है ठीक है उसके बाद में यहां पर light यह उतना जरुरत नहीं है use high priority notification so preview on the notification at the top of the screen अभी यदि आप इसे enable करते है तब आपको उपर जो है यहां पर show होगा notification उपर पर अभी notification tone जो है यहां पर notification tone जो है select कर सकते है यह non पे बिल्कुल भी नहीं रखना है ठीक है आपको दूसरा select करना है या फिर select file से select कर सकते है उसके बाद में दूस्तों यहां पे आपको क्या करना है ringtone setting calls के लिए आप यहां पे settings कर सकते है ठीक है calls के लिए non पे नहीं रखना है non को आपको unselect करना है और वाइवरेट आप default कर सकते है यह दि दूस्तों यह सारा करने के बाद में भी आपका notification settings नहीं होता है तो यहां पे reset notification settings को ओपर क्लिक कीजिगा यह reset हो जाएगा ठीक है यहां पे simply आपको reset कर लेना है उसके बाद में दूस्तों आपको क्या करना है simply आपको back जाना है और बहुत ही important settings आपको क्या करना है यहां पे आपको settings पे जाना है, यह सारा कुछ करने के बाद में भी आपका notification settings यहीं काम नहीं कर रहा है, तो आपको अपने mobile में जाके app management या फिर installed apps पे आपको जाना है settings पे जाके ठीक है, अभी यहाँ पे जाके दोस्तों आपको क्या करना है, एक दोम important settings करना है, आपको यहाँ पे ढू on करना है, यहीं on नहीं होगा तो आपको WhatsApp notification कभी भी show नहीं होगा, ठीक है, तो यह आपको on रखना है, उसके बाद में mobile को एक बार restart कीजिए, आपका WhatsApp खोलिए, सारा notification आने शुरू हो जाएगा, तो उमीद करतों आपको वीडियो पसंद आया होगा, thanks for watching.